हम बात कर रहे थे domain और range के ऊपर, है ना? तो उससे रिलेटेड हम आज देखेंगे numericals, problems based on domain and range, ठीक है ना। कोई भी फंक्शन के domain और range निकालने के लिए आज हम आज देखने वाले हैं, ठीक है। बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। Find the domain of the real function f of x is equal to one upon x square minus one into x plus three. इसका अपने को domain निकालना है, ठीक है। सॉल्यूशन के ऊपर बात करते हैं। Given function is the form of, किस फॉर्म पे दिख रहा है जी ये? कल मैंने बताया था आपको, मैंने नेक्स्ट क्लास में बताया था कि वन अपॉन एफ एक्स कैसा है, सर्दी खांसी बुखार, ठीक है ना। तो ये अपने को क्या दिख रहा है, बुखार के जैसे लग रहा है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि ये आपका बुखार है। तो मैंने कल बताया था आपको one upon f of x के लिए जब domain निकालेंगे तो क्या होगा, f of x not equal to क्या होना चाहिए, जीरो, ठीक है। तो हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन के ऊपर। F x, f of x is not defined when, is not defined when, ये कब डिफाइंड नहीं हो सकता, ये कब डिफाइंड नहीं हो सकता, जब f of x equal to zero हो जाता है। तो हम बोल सकते हैं नॉट डिफाइंड, ठीक है ना। हम क्या बोल सकते हैं इस टाइम पे, नॉट डिफाइंड है, ठीक है। X square minus one multiply x plus three is equal to zero, ठीक है। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, a square minus b square. यहाँ पे क्या दिख रहा है अपने को, एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर मीन्स क्या हो जाएगा, x minus one x plus one into x plus three is equal to zero. तो यहाँ पे क्या हो गया, फैक्टर बना लिए हमने, फैक्टराइज कर दिए हैं, ठीक है। अब हम लिख सकते हैं कि नेक्स्ट स्टेप में x minus one is equal to zero और यहाँ पे ध्यान देना है और आएगा, ठीक है, x plus one is equal to zero और x plus three is equal to zero, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं x का वैल्यू यहाँ से आएगा वन, यहाँ से आता है आपका माइनस वन, यहाँ से आपका आता है माइनस थ्री। तो हम क्या बोल सकते हैं, बोलिए। मैंने आपको कुछ सिखाया था कि आपका x माइनस वन दिख रहा है अपने को, फंक्शन कैसा दिख रहा है, x प्लस वन दिख रहा है और क्या दिख रहा है, x प्लस थ्री दिख रहा है, इज इक्वल टू जीरो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे, एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे। नंबर लाइन पे ये आपका हो गया जीरो, ठीक है। x minus one is equal to zero means आपका हो जाएगा x इक्वल टू वन, तो यहाँ पे आपका वन रहेगा। जीरो के राइट साइड में आपका पॉजिटिव वैल्यू होंगे। x प्लस वन मीन्स क्या हो गया, x is equal to minus one, x plus three is equal to zero means x is equal to minus three, ये आपका लेफ्ट साइड में मिलेगा, ठीक है ना।
Equal to zero means हम बोल सकते हैं भाई कि सिर्फ x के तीन ही वैल्यू मिल रहे हैं। X के कितने वैल्यू मिल रहे हैं? नंबर लाइन पे आपको x के सिर्फ तीन वैल्यू मिल रहे हैं, three minus sorry minus three minus one और वन। तो हम बोल सकते हैं कि इसका domain क्या होगा जी, बोलो। Here what is the domain of f of x, what is the domain of f of x, क्या हो सकता है इसका domain बताइए। इसका domain आपका हो सकता है कि domain of function is total real number, यहां से यहां तक पे क्या होगा आपका रियल नंबर होगा। रियल नंबर में से माइनस थ्री माइनस वन और वन को माइनस कर दीजिएगा, ठीक है ना, तो आपका क्या कहलाएगा, domain कहलाएगा। क्योंकि ये जो फंक्शन था x square minus one x plus three, ये क्या था, डिनोमिनेटर था जो कि not defined है, ठीक है ना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर बातें करते हैं। Find the domain of the real function two x square minus five x plus seven upon x minus one x minus two x minus three, ठीक है। इसका सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले मैंने लेट आपको दिया हुआ है कि two x square minus five x plus seven upon x minus two x minus one into x minus three, ठीक है ना, where f of x is not defined, ठीक है, f of x not defined है कहां पर, x minus one x minus two x minus three, same जो अभी क्वेश्चन देखें, जो पिछला क्वेश्चन देखें सेम वही दिख रहा है अपने को यहाँ पे। तो हम बोल सकते हैं कि here f x is not defined when x minus one x minus two x minus three equal to zero. अगर ये इक्वल टू जीरो हो जाता है तो यह फंक्शन डिफाइंड नहीं है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे x minus one is equal to zero और x minus two is equal to zero और x minus three is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे x का क्या क्या वैल्यू आएगा, x is equal to one आएगा, x is equal to क्या आएगा आपका यहाँ पे two, x is, is equal to क्या आएगा यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो guess the domain of f of x, ठीक है। तो इसका domain क्या हो सकता है बोलिए, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि domain of function is R minus क्या होगा, वन टू थ्री वहां पे नहीं होगा, मतलब एक आपका नंबर लाइन होगा जहां पे ये आपका हो गया जीरो, ये आपका हो गया वन, ये टू और ये थ्री, ठीक है ना। वन टू और थ्री को छोड़कर बाकी सब इसके क्या होंगे, domain होंगे, ठीक है ना। आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर बातें करते हैं। Find the domain of the real function f of x is equal to root sixteen minus x square. Root sixteen minus x square ये कैसा दिख रहा है, किस टाइप का फंक्शन दिख रहा है? मैंने क्या बताया था, सर्दी खांसी बुखार, तीन टाइप के फंक्शन के लिए मैंने कुछ आपको ट्रिक बताए थे, ठीक है। तो हम बात करते हैं, ये आपको दिख रहा है रूट एफ ऑफ एक्स दिख रहा है, ठीक है। तो मैंने इसके लिए बताया था कि एफ ऑफ एक्स क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होता है इस टाइम पे, ठीक है। तो हम आगे चलते हैं, इस पे सॉल्यूशन पे देखते हैं कि f of x is defined.
एफ ऑफ एक्स कब डिफाइंड होगा, ठीक है, तो 16 minus x square is defined when 16 minus x square is greater than and equal to 0, ठीक है। और कभी भी ध्यान देना है कि जो अपना वेरिएबल टर्म है, एक्स वाला टर्म है, वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। एक्स वाला टर्म कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। तो इसको पॉजिटिव बनाएंगे, जैसे ही इसको पॉजिटिव करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा। मैंने क्या किया, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है ना, बोथ साइड मैंने माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। जैसे ही मैंने इसको माइनस किया तो ये आपका हो गया माइनस सिक्सटीन और ये आपका क्या हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर, और आपका साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या दिख रहा है, ये x square minus sixteen less than equal to zero, ठीक है, less than equal to zero दिख रहा है। तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, बोलिए जी, एक्स स्क्वायर माइनस फोर का square, x plus four x minus four, ठीक है ना। यहाँ पे मैं बोल सकता हूं कि ये आपका एक्स स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर है, तो हम लिख सकते हैं इसको x plus four x minus four is less than equal to zero, ठीक है। अगर मैं इसको नंबर लाइन पे ड्रॉ करूं, इसको नंबर लाइन पे ड्रॉ करें, मैंने आपको ट्रिक बताया है नंबर लाइन पे ड्रॉ करने का, ये आपका इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी और ये आपका क्या हो गया zero. X minus four, x minus four कैसा दिख रहा है ये, इसकी पावर क्या है, ऑड है। सबसे पहले तो ये वैल्यू पुट करने हैं कि x plus four equal to zero, x plus four equal to zero कितना होगा, बोलो यहां से, x plus four equal to zero मतलब आपका हो गया x is equal to minus four, ठीक है। माइनस फोर कहां पे आएगा, ठीक है, x माइनस फोर मीन्स ये आपका हो जाएगा यहां से x minus four equal to zero, मतलब आपका हो गया x is equal to four, ठीक है ना, फोर जीरो के राइट साइड पे आएगा। मैंने फिर आपको ट्रिक बताया था कि इन्फिनिटी से स्टार्ट करते हैं, इन्फिनिटी को देखना है, इन्फिनिटी के जस्ट लेफ्ट साइड पे आपको positive sign, take, take a positive sign, ठीक है। अब देख रहे हैं x माइनस फोर, इसकी पावर कैसा दिख रहा है आपको, ऑड दिख रहा है, इसका पावर कैसा है, ऑड है, ऑड है तो ये साइन क्या होगा, आपस में चेंज हो जाएगा, प्लस का माइनस हो गया, ठीक है ना, ये आपको माइनस चल रहा है। अब फिर आते हैं उसके बाद वहां पे दिया गया है x plus four, x plus four की पावर कैसा है, ऑड है, ऑड है तो क्या होगा, इसका भी साइन चेंज हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा प्लस, ठीक है ना, माइनस फोर के लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो साइन कैसा दिख रहा है जी, बोलो साइन कैसा दिख रहा है, लेस देन इक्वल टू दिख रहा है। लेस देन के लिए मैंने क्या बताया था, टेक अ नेगेटिव साइन, ठीक है ना, taking negative sign. Negative sign कहां पे दिख रहा है, माइनस फोर से फोर के बीच में, ये आपको दिख रहा है, ये, ये आपका क्या है, नेगेटिव साइन है, ठीक है ना। तो हम बोल सकते हैं यहाँ से यहाँ तक को क्या लिख सकते हैं, आगे देखते हैं कि भाई ये आपको दिख, दिख रहा था x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा की तरह लेस देन इक्वल टू जीरो है, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि इसका डोमेन क्या होगा आपका कि x बिलोंग टू कहाँ से कहाँ तक, क्लोज ब्रैकेट लगेगा। क्लोज ब्रैकेट क्यों लगेगा, क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू का साइन है। मैंने आपको बताया था लेस देन इक्वल टू रहेगा तो क्लोज ब्रैकेट डालना। कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, माइनस फोर से फोर, तो माइनस फोर से फोर पे भी क्या होगा आपका, क्लोज ब्रैकेट होगा, क्योंकि इक्वल टू का साइन है, ठीक है। तो यही आपका आंसर है, x belong to minus four to four close interval, ठीक है। तो domain of f, f of x बोल सकते हैं इसको हम, ठीक है ना। आगे चलते हैं हम फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। Find the domain of the real function f of x is equal to root x square minus twenty five. ये सेम क्वेश्चन है, मैं इसको थोड़ा सा ले चलता हूं आगे की तरफ। When f of x is defined, कब एफ ऑफ एक्स डिफाइंड होगा, सेम अभी अभी क्वेश्चन किए हैं हमने कि x square minus twenty five is greater than equal to zero होगा। फिर ट्वेंटी फाइव को हम और क्या लिख सकते हैं, यहाँ से ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं x square minus five square लिख सकते हैं, ठीक है ना, greater than and equal to zero होगा ये आपका, ठीक है। एक्स माइनस फाइव और x plus five is greater than equal to zero हो जाएगा। फिर से इसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना, नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे तो आपका क्या होगा, एक्स माइनस फाइव मीन्स क्या होगा, फाइव हो जाएगा, और एक्स प्लस फाइव मीन्स क्या होगा, माइनस फाइव होगा, ठीक है। फिर से ये आपका इन्फिनिटी है, ये आपका माइनस इन्फिनिटी है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इन्फिनिटी के लेफ्ट साइड में आपको पॉजिटिव साइन लेना है, ठीक है। एक्स माइनस फाइव की पावर कैसा है, ऑड है, वन है मीन्स ऑड है, ऑड है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन नेगेटिव हो जाएगा। माइनस फाइव की पावर कैसा है, ऑड है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेक पॉजिटिव साइन, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये फंक्शन पे क्या, क्या दिया हुआ है भाई कि x minus five x plus five is greater than है, जहां पे ग्रेटर देन आ जाता है taking positive sign, taking positive sign. तो पॉजिटिव साइन कहाँ पे दिख रहा है आपको, पॉजिटिव साइन दिख रहा है यहाँ पे माइनस फाइव से लेफ्ट साइड की तरफ और फाइव का राइट साइड की तरफ। तो हम बोल सकते हैं x belong to minus infinity to minus five, minus five पे क्या होगा, क्लोज होगा, क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू का भी साइन है, यूनियन। और क्या दिख रहा है, close bracket of five, five पे क्लोज होगा क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू का साइन है, ठीक है ना, और इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है, तो ये आपका डोमेन होगा, ठीक है ना। मैं यहाँ पे और आपको सिंप्लीफाई तरीके से बता देता हूँ, x minus alpha x minus beta is greater than equal to zero दिखे और उस टाइम पे x बिलोंग टू क्या होगा, minus infinity to alpha close bracket union बीटा, ठीक है ना, क्लोज ब्रैकेट बीटा, और आपका कहाँ तक जाएगा, इन्फिनिटी तक जाएगा, ठीक है। या तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि x is less than equal to alpha और x is greater than equal to beta, ऐसे भी लिख सकते हैं हम। तो इसका आपको domain पता चल गया, f ऑफ एक्स का कितना होगा, माइनस इन्फिनिटी से माइनस फाइव यूनियन फाइव से इन्फिनिटी, ठीक है, यही इसका domain होगा, ठीक है ना। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं find the domain of the real function f of x is equal to four x minus x square. ये भी सेम क्वेश्चन है। आगे चलते हैं इस पे कि when f, f of x is defined, कब डिफाइंड हो सकता है कि एफ ऑफ एक्स कब डिफाइंड होगा, बोलिए, four x minus x square greater than and equal to zero होगा, ठीक है। एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर मीन्स एक्स और एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर की पावर बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, नेगेटिव माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे इसको। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई किया मैंने तो ये आपका हो जाएगा पॉजिटिव एक्स स्क्वायर और ये आपका हो जाएगा माइनस फोर एक्स, और यहाँ पे क्या होगा, साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है ना, साइन इंटरचेंज हो जाएगा कि पहले ग्रेटर देन था, अब क्या हो गया, लेस देन हो गया। क्यों? क्योंकि मैंने माइनस से मल्टीप्लाई किया बोथ साइड, ठीक है। आगे देखते हैं, x कॉमन लेंगे यहाँ पे तो क्या आएगा, x minus four is less than equal to zero, ठीक है। तो x माइनस जीरो या फिर x minus four is less than equal to zero, इसको नंबर लाइन पे पुट करके देखते हैं। नंबर लाइन है आपका माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी, सबसे पहले यहाँ पे बना देना जीरो, ठीक है। x माइनस जीरो मीन्स क्या होगा, जीरो ही है, ठीक है ना, जीरो ही है। x माइनस फोर मीन्स क्या होगा, x minus four is equal to zero means x equal to four हो गया, ठीक है। मैंने क्या बताया, इन्फिनिटी के लेफ्ट साइड में आपको टेकिंग अ पॉजिटिव साइन, ठीक है ना। फोर की पावर कैसा दिख रहा है जी, ऑड दिख रहा है, तो क्या हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, माइनस हो गया। फिर x माइनस जीरो की पावर कैसा दिख रहा है, ऑड दिख रहा है, तो ये कैसा हो जाएगा, फिर से प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। साइन कौन सा दिख रहा है यहाँ पे, लेस देन इक्वल टू दिख रहा है। जैसे ही लेस देन इक्वल टू दिख रहा है तो हम बोल सकते हैं टेकिंग अ नेगेटिव साइन, तो नेगेटिव साइन यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ पे domain हो जाएगा x belong to close interval zero to four, ठीक है, इसको याद रखेंगे। आगे चलते हैं, इस पे कुछ फॉर्मूले हैं, x minus alpha x minus beta. मैंने यहाँ पे अल्फा और बीटा ले लिया है, less than equal to zero है तो x belong to close interval alpha and beta, close interval, ठीक है ना। तो अपने को याद रखने हैं इसको, जीरो से फोर के बीच में लाई होगा x का वैल्यू, ठीक है। तो domain of f of x is zero four. आगे चलते हैं, find the domain of the real function f of x root two minus x plus Root one plus x. यहाँ पे बीच में क्या आ गया है, प्लस आ गया, प्लस आ गया मीन्स इंटरसेक्शन वहां पे लगा देना, ठीक है ना। आगे देखते हैं इसको कि भाई here we find domain of, दोनों के domain निकालने हैं, अलग अलग दोनों के domain निकालने हैं, फिर दोनों को कॉमन ले लेना है, ठीक है ना। दोनों को domain निकालेंगे, जहां पर कॉमन आएगा, domain पे जहां पे कॉमन आएगा उसको ही यहाँ पे चूज करने हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं कि when root two minus x is defined, देखते हैं टू माइनस एक्स कब डिफाइंड होगा, two minus x is greater than equal to zero पे डिफाइंड होगा। मैंने बताया कि x कभी भी नेगेटिव नहीं होता, x कभी भी नेगेटिव नहीं होगा तो क्या करना पड़ेगा, इसको माइनस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे हम, x minus two हो जाएगा, less than equal to zero हो जाएगा, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे क्या आया, x is less than and equal to two, ठीक है ना। फर्स्ट इक्वेशन आया। सेकेंड का निकालते हैं हम domain root one plus x का। रूट वन प्लस एक्स कब डिफाइंड होगा, one plus x is greater than equal to zero पे डिफाइंड होगा, ठीक है। तो x is greater than and equal to minus one, ये आपका इक्वेशन और ये आपका इक्वेशन टू। तो hence from one and two से क्या हो सकता है कि मैंने सबसे पहले वन के लिए मैं नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर रहा हूं, वन को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर रहा हूं, x is less than and equal to two, two कहां पे दिख रहा है जी, ये आपका टू है, लेस देन होगा, लेस देन होगा तो लेफ्ट साइड में होगा, माइनस इन्फिनिटी की तरफ, ठीक है। यहां पे क्या दिख रहा है, x is greater than equal to minus one, minus one कहां पे दिख रहा है, ये आपका माइनस वन दिख रहा है और ये आपका टू था, ठीक है ना। माइनस वन से क्या होगा, x का वैल्यू बड़ा होगा, बड़ा होगा तो राइट साइड में होगा, आ रहा है समझ पे, तो राइट साइड में होगा। तो यहां पे इंटरसेक्शन क्या दिख रहा है अपने को कि यहाँ पे प्लस लगा हुआ है, प्लस का मीन्स होता है इंटरसेक्शन, ठीक है ना। प्लस का मीन्स क्या होगा, इंटरसेक्शन होगा कि भाई दोनों का जो कॉमन domain आएगा वही आपका आंसर होगा। दोनों का कॉमन domain क्या आ रहा है, माइनस वन से टू तक का, है ना, माइनस वन से टू तक का वैल्यू आ रहा है। तो हम बोल सकते हैं कि minus one is less than equal to x is less than equal to two, ठीक है। तो इसका domain हो गया माइनस वन से टू, क्लोज इंटरवल। क्लोज क्यों होगा, दोनों पे क्या था, यहाँ पे आपका लेस देन इक्वल टू था, यहाँ पे क्या था आपका ग्रेटर देन इक्वल टू था, इसलिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, क्लोज इंटरवल, ठीक है। आगे चलते हैं, find the domain of the real function f of x is equal to one upon root one minus x square, ठीक है। इसके ऊपर बातें करते हैं हम। F of x is defined, ये एफ ऑफ एक्स कब डिफाइंड होगा जी, मैंने बताया था कि तीन तरह के बीमारी होता है, सर्दी खांसी बुखार। तो मैंने एक कुछ बताया था ऐसा कि root of f of x इसके लिए अगर हम domain के ऊपर बातें करें तो एफ ऑफ एक्स क्या होगा, सिर्फ ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है ना। सर्दी खांसी बुखार वाला है ये बीमारी अपने पास में। One minus x square is less than zero. अपने को याद रखने का टेक्निक है, सर्दी खांसी बुखार जो मैं बोल रहा हूँ वो याद रखने का टेक-, टेक्निक है, ठीक है ना। तो one minus x square is greater than zero. मैंने बताया कि एक्स वाला टर्म्स क्या होता है, कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। तो नेगेटिव नहीं होने के लिए क्या चाहिए, इसको माइनस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे ही हम माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन क्या होगा, आपस में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। साइन चेंज हो गया, ये आपका माइनस वन हो जाएगा। आगे देखते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस वन का square means x plus one x minus one, ठीक है ना। नंबर लाइन पे पुट करो, नंबर लाइन पे पुट करो इसको कि आपका ये इन्फिनिटी है और ये आपका माइनस इन्फिनिटी है। X plus one is equal to zero means x is equal to minus one. ये आपका क्या होगा, x plus one is equal to zero, x is equal to minus one. और ये आपका क्या होगा, x minus is equal to zero, x is equal to one. दो वैल्यू मिले हैं, दोनों को नंबर लाइन पे पुट कर दो, दोनों को नंबर लाइन पे पुट कर दिए। फिर मैंने बताया है इन्फिनिटी के जस्ट लेफ्ट साइड में पॉजिटिव साइन लेना है आपको, ठीक है ना। वन कहाँ पे आया है, वन ये दिख रहा है अपने को x माइनस वन से, और इसका पावर क्या दिख रहा है जी, ऑड दिख रहा है, कुछ भी नहीं है, मतलब क्या होगा वहां पे वन होगा, ऑड दिख रहा है तो साइन क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या दिख रहा है, माइनस वन, माइनस वन वाले का पावर क्या दिख रहा है अपने को, एक्स प्लस वन का ऑड दिख रहा है, तो नेगेटिव से ये क्या हो जाएगा, ये फिर से प्लस हो जाएगा। साइन कैसा दिख रहा है, लेस देन दिख रहा है, सिर्फ लेस देन दिख रहा है, ठीक है ना, सिर्फ लेस देन दिख रहा है तो वो कहाँ पे आएगा, नेगेटिव साइन पे आएगा, ठीक है ना। लेस देन है तो कहाँ पे लेंगे, ने टेकिंग अ नेगेटिव साइन लेंगे, ठीक है ना। तो हम बात कर सकते हैं कि इसका domain हो सकता है x belong to open bracket minus one to one open close, ठीक है ना, minus one to one open bracket होगा क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू का साइन ही नहीं दिया है, ठीक है ना। आगे चलते हैं, देखते हैं कि भाई x माइनस, मैंने कुछ और लिखा हुआ है फॉर्मूला आपके लिए कि हम बोल सकते हैं if x minus alpha and x minus beta is less than zero होगा तो हम बोल सकते हैं x belong to alpha beta open bracket, ठीक है। आगे चलते हैं, जो मैंने लिखा है सेम वही है, तो हम बोल सकते हैं domain ऑफ function क्या होगा, माइनस वन से वन होगा, ठीक है। Find the domain of the real function log x square minus four x plus three. कभी भी लॉग के ऊपर बातें होती है तो क्या होता है कि लॉग कब डिफाइंड होगा, जब ये क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है ना। लॉग में जो दिया गया function है वो क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, तभी लॉग डिफाइंड हो सकता है, ठीक है। तो f of x is equal to log x square minus four x plus three.
लॉग कब डिफाइंड हो सकता है? जब x square minus four x plus three is greater than zero होगा। इसको ध्यान में रखना है, कभी भी लॉग का फंक्शन आता है, कभी भी लॉग का फंक्शन आता है आपके पास में तो ध्यान में रखना है कि लॉग ए एक्स अगर दिया गया है तो x जो होगा ग्रेटर देन जीरो होगा और a क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, नॉट इक्वल टू वन होगा, ठीक है ना। इसको ध्यान में रखना है अपने को सबसे पहले। तो ये आपका ग्रेटर देन जीरो होगा। ये अपने को क्या दिख रहा है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है। क्या हम इसके रूट्स निकाल सकते हैं? क्या निकाल सकते हैं हम इसके रूट्स? इसके रूट्स निकाल सकते हैं। हम लिख सकते हैं इसको एक्स स्क्वायर माइनस आपका हो जाएगा three x minus x plus three is equal to zero, ठीक है। हम ऐसा लिख सकते हैं इसको कि भाई इसके रूट से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। यहां से मैं x कॉमन लूंगा तो क्या आएगा, x माइनस थ्री, ठीक है ना, x माइनस थ्री आ जाएगा। यहां से मैं माइनस कॉमन लूंगा माइनस वन तो x माइनस थ्री आएगा। जैसे ही मैंने माइनस वन कॉमन लिया तो इसके बाद आपका हो जाएगा x माइनस थ्री और x minus one is equal to, ठीक है ना, जीरो। आ रहा है समझ पे? आ रहा है समझ पे? तो देखते हैं आगे हम इसी पे कि भाई x minus one x minus three, इसको नंबर लाइन पे हम अगर रिप्रेजेंट करें, इसको नंबर लाइन पे अगर हम रिप्रेजेंट करते हैं तो आपका क्या होगा जी, बोलो। नंबर लाइन पर करते हैं रिप्रेजेंट इसको, x minus one is equal to zero कितना होगा, x is equal to one होगा। X minus three is equal to zero कितना होगा, x, x is equal to कितना होगा, थ्री होगा, ठीक है। आगे चलते हैं कि यहाँ पे आपका ये आपका होगा इन्फिनिटी, ठीक है। इन्फिनिटी के जस्ट लेफ्ट साइड में आपको taking a positive sign, three की पावर कैसा दिख रहा है, ऑड दिख रहा है, x minus three whole power कैसा दिख रहा है, ऑड दिख रहा है, ऑड दिख रहा है, तो ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। वन का पावर कैसा दिख रहा है, यहाँ पे ऑड दिख रहा है, ऑड दिख रहा है, तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा। और साइन कौन सा दिख रहा है, ग्रेटर देन दिख रहा है, तो taking a positive sign. Positive sign कहाँ पे है, ये यहाँ से यहाँ तक और ये यहाँ से यहाँ तक। तो हम बोल सकते हैं इसको कि x बिलोंग टू कहाँ से, ये माइनस इन्फिनिटी से चल रहा है, तो माइनस इन्फिनिटी से वन होगा। यूनियन आपका कहाँ से कहाँ तक होगा, फिर से थ्री से इन्फिनिटी होगा। ओपन मैंने क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू का साइन नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं हम, कुछ फॉर्मूले मैंने लिख दिए हैं, x minus alpha x minus beta is greater than zero है, तो x belong to minus infinity से अल्फा यूनियन बीटा टू कहाँ तक जाएगा, इन्फिनिटी, ठीक है। आगे चलते हैं तो डोमेन आपका हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी से वन यूनियन थ्री से इन्फिनिटी, ठीक है।
Find the domain of the real function f of x is equal to one upon log two minus x, ठीक है। इसके ऊपर बातें करते हैं कि one upon log two minus x is defined when two minus x क्या होगा। मैंने अभी बताया लॉग पे क्या होता है, two minus x is greater than zero होगा, ठीक है ना, and two minus x not equal to भी वन होगा। तो मैंने लिखा हुआ है x minus two, x minus two क्यों लिखा, क्योंकि मैंने इसको माइनस से मल्टीप्लाई किया, जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा x माइनस टू और ये वाला साइन चेंज हो जाएगा आपका, लेस देन जीरो हो गया। Two minus x not equal to one है, मैंने वन को इधर ले आया तो आपका हो गया two minus one is not equal to x, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि x is less than two and x not equal to one, ठीक है। तो हम इसके लिए नंबर लाइन पे देख सकते हैं इसको, x टू के ऊपर बातें हो रही है, टू के ऊपर बातें कर रहे हैं, x का वैल्यू टू से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। छोटा किस तरफ होगा, माइनस इन्फिनिटी की तरफ होगा। x not equal to one कब होगा, यहां पर, ठीक है ना, यहां पे क्या होगा आपका x का value not equal to one होगा। तो हम बोल सकते हैं इसका domain क्या होगा कि माइनस इन्फिनिटी से टू, ठीक है ना, माइनस इन्फिनिटी से टू तक होगा। और क्या लगेगा यहाँ पे जी, ओपन ब्रैकेट, ठीक है ना, ओपन ब्रैकेट रहेगा, माइनस यहाँ पे वन जो है भाग नहीं लेगा domain पे, ठीक है ना, x का वैल्यू वन नहीं होगा, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है माइनस वन, ठीक है। आगे चलते हैं हम, या फिर इसको और लिख सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से वन यूनियन वन से टू, ओपन ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है ना। Find the domain of the real function root two plus x plus root two minus x upon x, ठीक है। इसके ऊपर बातें करते हैं, देखते हैं कि ये कब डिफाइंड होता है, ठीक है। टू प्लस एक्स, यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये रूट में दिख रहा है, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पहले इसका domain निकाल लेते हैं रूट टू प्लस एक्स, फिर next root two minus x का domain निकाल लेते हैं। रूट टू प्लस एक्स कैसा दिख रहा है कि मैंने अभी भी बताया था रूट एफ ऑफ एक्स जैसा दिख रहा है, और root of root f of x को अगर domain निकालते हैं तो हम क्या करते थे, greater than equal to zero लिखते थे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two plus x is greater than equal to zero होगा, ठीक है। तो x plus two is greater than equal to zero और x is greater than equal to minus two, इसको बोल दिए इक्वेशन वन। नेक्स्ट देखते हैं रूट टू माइनस एक्स के लिए, तो टू माइनस एक्स भी क्या दिख रहा है, रूट एफ ऑफ एक्स जैसे ही दिख रहा है, तो two minus x is greater than equal to zero. मैंने बताया कि x कभी भी नेगेटिव नहीं होता, नेगेटिव नहीं होता तो क्या करना पड़ेगा, इसको माइनस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे ही हम माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं ये आपका प्लस का x हो जाएगा और ये माइनस टू हो जाएगा, ठीक है ना। और ये साइन क्या होगा, आपस में चेंज हो जाएगा, less than and equal to, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि x is less than equal to two, equation one और टू। नेक्स्ट देखते हैं कि वन अपॉन एक्स भी था नीचे, one upon x is defined when x is not equal to zero. ये आपके तीसरा इक्वेशन हो गया, थर्ड इक्वेशन हो गया, from equation one two and three, one two आपका ये था, थर्ड वाला क्या है कि x not equal to zero. Number line पे रिप्रेजेंट करते हैं हम, सबसे पहले लेते हैं यहाँ पे माइनस टू और टू, ठीक है ना, माइनस टू और टू। देखते हैं यहाँ पे कि x का वैल्यू क्या होना चाहिए, माइनस टू से बड़ा होना चाहिए। माइनस टू से बड़ा होगा मीन्स क्या होगा कि माइनस टू से राइट साइड का वैल्यू होगा, ठीक है। टू से क्या होना चाहिए, इसका वैल्यू छोटा होना चाहिए। टू से क्या होगा, इसका वैल्यू छोटा होगा, तो टू से लेफ्ट साइड का वैल्यू होगा आपका, ठीक है। और क्या नहीं होना चाहिए, x का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, जीरो नहीं होना चाहिए। तो हम बोल सकते हैं कि कहाँ पर कॉमन पॉइंट आया आपका माइनस टू से जीरो तक, देन जीरो से टू तक, ठीक है। तो हम इसका domain लिख सकते हैं, x belong to close interval minus two से zero, open bracket union open bracket zero से टू क्लोज इंटरवल, ठीक है। आगे चलते हैं इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बातें करते हैं हम। Find the domain of the real valued function f of x is equal to log 0.3। Base में क्या दिख रहा है अपने को 0.3, और इसका FUNCTION कैसा है, x माइनस एक्स स्क्वायर। अच्छा, इस टाइप का अगर FUNCTION आता है कि वही 0.3 है और x है, तो इसका ग्राफ कैसे बनता है, इसका ग्राफ बनता है डिक्रीजिंग होता है, ये आपका डिक्रीजिंग FUNCTION बोलते हैं हम इसको, ठीक है ना, ये आपका डिक्रीजिंग होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये डिफाइंड कब हो सकता है, जीरो से वन के बीच में ही डिफाइंड होगा, ठीक है ना। जो भी FUNCTION दिया हुआ है x माइनस एक्स स्क्वायर, ये जीरो से वन के बीच में ही डिफाइंड हो सकता है। Zero is less than x minus x square is less than equal to one, ठीक है। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं x minus x square is greater than zero and x minus x square is less than and equal to one, ठीक है। फर्स्ट स्टेप पे देखते हैं कि x minus x square greater than zero के लिए, तो यहाँ पे x स्क्वायर वाला टर्म कैसा दिख रहा है, नेगेटिव दिख रहा है, तो इसको पॉजिटिव बनाना है। पॉजिटिव बनाने के लिए माइनस से मल्टीप्लाई किया, जैसे ही मैं माइनस से मल्टीप्लाई किया ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, और ये साइन आपका चेंज हो जाएगा, लेस देन जीरो हो जाएगा, ठीक है। मैंने x यहाँ से कॉमन लिया, x minus one less than zero, तो हम बोल सकते हैं यहाँ से कि x belong to zero to one, ठीक है ना। इसको अगर नंबर लाइन पे हम शो करते हैं तो ये अब कुछ इस तरीके से मिलेगा, ये आपका जीरो होगा और ये आपका वन होगा, ये आपका इन्फिनिटी और ये माइनस इन्फिनिटी, ठीक है। x माइनस वन पावर कैसा दिख रहा है, इसका पावर दिख रहा है अपने को ऑड दिख रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पे इन्फिनिटी के लेफ्ट साइड में taking a positive sign, ऑड पावर है तो साइन चेंज होगा, नेगेटिव होगा। फिर से ज़ीरो, ज़ीरो की पावर कैसे दिख रहा है यहाँ पे, x माइनस ज़ीरो की पावर दिख रहा है ऑड, तो फिर से ये आपका प्लस हो जाएगा। चूंकि यहाँ पे लेस देन ज़ीरो है तो टेकिंग अ नेगेटिव साइन, ठीक है ना। और कैसा ब्रैकेट लगेगा, तो हम बोल सकते हैं x belong to zero to one, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, also second part x minus x square is less than equal to one, ठीक है। वन यहाँ पे देखते हैं कि भाई इसको माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं, अगर माइनस से नहीं भी करते हैं, कुछ लोगों को समझने के लिए मैं बोल सकता हूं कि x माइनस एक्स स्क्वायर को इस तरफ भेज देते हैं, ठीक है ना, इस तरफ ट्रांसफर कर दिया मैंने। जैसे ही इसको इस तरफ ट्रांसफर किया, ये आपका क्या हो जाएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर होगा, और ये आपका क्या होगा, माइनस का एक्स होगा, यहाँ पे प्लस वन है और साइन क्या होगा, सेम होगा, greater than equal to zero, ठीक है। ये आपको क्या दिख रहा है जी, यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को मैंने कैसे सॉल्व किया है, मैंने कैसे सॉल्व किया, ये आपको दिख रहा था A square plus B square दिख रहा है, ये कैसे दिख रहा है, A square plus B square minus x दिख रहा है। तो इस x में मैंने क्या किया कि टू का मल्टीप्लाई किया और टू का डिवाइड कर दिया, ठीक है। मैंने क्या किया, टू का मल्टीप्लाई किया, टू का डिवाइड किया, मीन्स अब मुझे दिख रहा है यहाँ पे कि ये जो वन का स्क्वायर है ये वन का स्क्वायर नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो सकता है, अब वन अपॉन टू का होल स्क्वायर हो सकता है क्या, और माइनस वन अपॉन टू का होल स्क्वायर हो सकता है, ठीक है। मैंने क्या किया, A square minus two A B दिख रहा था मुझे, माइनस टू ए बी दिख रहा है ये, तो बी स्क्वायर बनाने के लिए मैंने क्या किया, टू ए बी, बी का वैल्यू है वन अपॉन टू का होल स्क्वायर, तो मैंने वन अपॉन टू का होल स्क्वायर यहाँ पे ऐड किया और सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है। तो मैं इस पार्ट को लेके ये पार्ट आपका और यहाँ से यहाँ तक ये आपका क्या हो गया, x minus one by two का होल स्क्वायर हो जाएगा, जो कि आपको लिखा हुआ दिख रहा है यहाँ पे। फिर उसके बाद क्या दिख रहा है, plus one minus one upon four, one upon two का स्क्वायर फोर हो जाएगा। एलसीएम लेंगे आपका आ जाएगा थ्री बाई फोर, is greater than equal to zero, ठीक है ना, true for all x belong to R, ठीक है ना। यह ट्रू है कब, जब एक्स बिलोंग टू आर है। तो डोमेन हम बोल सकते हैं यहाँ पे कि भाई जीरो से वन होगा, इंटरसेक्शन आर होगा, ठीक है ना। ये ट्रू है, कब ट्रू है, क्योंकि इसका वैल्यू पॉजिटिव आएगा हर हमेशा, ठीक है ना। इसका वैल्यू क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो हम बोल सकते हैं भैया कि ये zero to one intersection R, तो यहाँ पे आर का मीन्स क्या हो गया आपका, इसका लिख सकते हैं डोमेन जीरो टू वन ही होगा, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, find the domain of f of x is equal to root x minus integer of कौन सा इंटीजर है जी ये? Greatest integer, G I F, greatest integer of x, ठीक है। ग्रेटेस्ट इंटीजर के लिए मैंने आपको बता के रखा हुआ है कि अगर greatest integer minus four point five दे दिया जाए और इसका वैल्यू पूछा जाए तो क्या होगा ये, तो क्या होगा, मैंने बोला है टेकिंग लेफ्ट साइड इंटीजर्स, ठीक है। माइनस फोर पॉइंट कहाँ पे आएगा, जीरो के लेफ्ट साइड आएगा, और माइनस फोर पॉइंट फाइव के बाद क्या आएगा, माइनस फाइव आएगा, तो इसका वैल्यू हो जाएगा माइनस फाइव, ठीक है ना। इसको याद में रखना है अपने को, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, इसको क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि भाई क्या है question. When f of x is defined, ये कब डिफाइंड हो सकता है बोलिए, रूट एक्स माइनस ये क्या दिख रहा है, ये क्या दिख रहा है अपने को, क्या दिख रहा है कि रूट जो है, रूट जो है एफ ऑफ एक्स जैसा दिख रहा है, एफ ऑफ एक्स जैसा दिख रहा है, और f of x is greater than equal to zero होता है। तो हम बोल सकते हैं इसको x minus greatest integer of x is greater than equal to zero, ठीक है। और बोल सकते हैं कि x is greater than and equal to greatest integer x, ठीक है ना। आगे चलते हैं, विच इज ट्रू, या ट्रू है for all x belong to R, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि एफ ऑफ एक्स का domain क्या होगा, आर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बातें करते हैं हम। Find the domain of f of x root greatest integer of x minus x, ठीक है ना। सेम क्वेश्चन दिख रहा है, मैंने ट-, मैंने क्या किया है कि x को पीछे लिख दिया है अभी और ग्रेटेस्ट इंटीजर को सामने लिख दिया है। तो f of x exist when greatest integer x minus x is greater than equal to zero, ये आपका है G I F greatest integer function, ठीक है। तो greatest integer x is greater than equal to x, ठीक है ना। या फिर हम बोल सकते हैं greatest integer x is greater than x और greatest integer x is equal to x, ठीक है। तो इज इट पॉसिबल, या पॉसिबल है क्या? बट मैंने लिखा हुआ है greatest integer x is less than, sorry, but greatest integer x is greater than x is not possible, ये कभी भी पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। अगर मैंने बोल दिया, म-, मैं इसके लिए आपको एक एग्जांपल बताता हूं। अभी भी मैंने बताया था कि ये आपका 4.5 है, ठीक है, ये आपका 4.5 है। तो इसको नंबर लाइन पे देखेंगे तो आपका क्या होगा, यहां से नंबर लाइन पे क्या होगा कि भाई नंबर लाइन पे आपका होगा नंबर लाइन पे होगा ये आपका जीरो होगा, ये आपका 4.5 होगा। आ रहा है समझ पे? ये आपका इन्फिनिटी है, ये माइनस इन्फिनिटी है, ठीक है ना। 4.5 का मैंने बताया ग्रेटेस्ट इंटीजर पे क्या करना है, टेकिंग लेफ्ट साइड इंटीजर्स, तो इसका लेफ्ट साइड का इंटीजर क्या होगा, 4 होगा, तो इसका वैल्यू 4 हो गया। क्या ये दोनों आपस में इक्वल दिख रहे हैं क्या, या फिर ये आपका क्या है, बड़ा है क्या, x से बड़ा दिख रहा है, ऐसा कुछ है, ठीक है, तो ये नॉट पॉसिबल है, ठीक है ना। तो हम बोल सकते हैं so we must have greatest integer x is equal to x, ठीक है। Now greatest integer x is equal to x, x belong to integers, ठीक है। तो इसका जो आपका domain होगा वो क्या होगा, आपका इंटीजर्स होगा, ठीक है। इसका जो आपके पास आएगा domain वो क्या होगा, आपका इंटीजर्स होगा, ठीक है। ये आपके क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने क्या बोला, domain of f of x क्या होगा, आपका इंटीजर होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, find the domain of f of x, root mod of x minus x, ठीक है ना। रूट मॉड ऑफ एक्स मैंने बोल दिया, तो हम लिख सकते हैं ये कब डिफाइंड होगा, जब mod of x minus x is greater than equal to zero होगा, which is true for all x belong to R. तो हम बोल सकते हैं कि domain of f of x is R, ठीक है। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं find the domain of f of x, log x minus greatest integer x. Function में दिया हुआ है x minus greatest integer x. मैंने बताया था लॉग पे कभी भी जो भी फंक्शन दिया हो वो क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है। फिर आगे देखते हैं हम, x is greater than क्या हो जाएगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर x हो जाएगा, which is true for all real number minus integer, ठीक है ना। रियल नंबर माइनस इंटीजर्स को माइनस कर देंगे, उस पर ऑल रियल नंबर पे पूरे इंटीजर्स को माइनस कर देंगे, तो ये पॉसिबल है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं इसका domain होगा आर माइनस जेड, ठीक है ना। जेड मीन्स, जेड मीन्स क्या है यहाँ पे, जेड मीन्स है इंटीजर्स, आर मीन्स है क्या, रियल नंबर, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, find the domain and range of f of x is equal to x upon two minus three x, ठीक है। इसके ऊपर बातें करते हैं, when is f of x not defined, ठीक है ना। ये डिफाइंड हो सकता है क्या, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि नीचे भी फंक्शन दे दिया है आपको टू माइनस थ्री एक्स, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे does not exist when two minus three x is equal to zero. अगर ये जीरो होता है तो ये नॉट डिफाइंड है, तो हम बोल सकते हैं यहाँ से कि three x is equal to क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। यहाँ से, यहाँ से आपका क्या होगा, three x is equal to two हो जाएगा, और एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा टू अपॉन थ्री। तो domain ऑफ फंक्शन क्या होगा जी, पूरा रियल नंबर पे, क्योंकि ऊपर तो एक्स ही दिया अपने को, ठीक है ना, ऊपर क्या दिया है, x दिया है, तो हम बोल सकते हैं domain of function is total real number में टू अपॉन थ्री को माइनस कर देना वहां पे, ठीक है, क्योंकि यहां पर नॉट डिफाइंड है, इस पे नॉट डिफाइंड है, ठीक है ना, नॉट डिफाइंड है, इसलिए हम इसको टोटल रियल नंबर पे उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। तो let y is equal to f of x, अच्छा इसका range भी निकालना है अपने को, हमने अभी domain निकाला इसका, इसका range भी निकालते हैं। Y is equal to क्या लिखेंगे, कभी भी domain range निकालने के लिए, कभी भी range निकालने के लिए f ऑफ x को y लिख लेना, क्योंकि अपने को y एक्सिस पे ही निकालना रहता है। Range जो होता है y एक्सिस में निकलता है, domain जो होता है x, x एक्सिस में निकलता है। तो y is equal to f of x हो जाएगा, ठीक है। तो y is equal to क्या हो जाएगा, x upon two minus three x हो जाएगा। आगे देखते हैं, y into two minus three x is equal to x, ठीक है, y को अंदर मल्टीप्लाई कर दिए, two y minus three x y is equal to x, two y is equal to क्या हो जाएगा, मैंने इसको इस तरफ ट्रांसफर कर दिया तो क्या हो गया, ये प्लस का थ्री एक्स वाई हो गया, और two y is equal to क्या हो गया, यहां से मैंने x कॉमन निकाला, x जैसी कॉमन निकाला वन प्लस थ्री वाई हो गया, ठीक है, और x is equal to क्या हो जाएगा, वन प्लस थ्री वाई कहाँ चले जाएगा जी, नीचे चले जाएगा इधर, तो two y upon one plus three y हो जाएगा, विच इज डिफाइंड व्हेन, कब डिफाइंड हो सकता है, अच्छा ये कब डिफाइंड हो सकता है, जब नीचे वाला टर्म क्या हो, नॉट इक्वल टू जीरो हो, जब नीचे वाला टर्म क्या हो, नॉट इक्वल टू जीरो हो, मीन्स मैं बोल सकता हूं कि y not equal to minus one by three, तो हम टोटल रियल नंबर में माइनस वन बाई थ्री को ने माइनस कर देंगे, तो ये इसका range हो सकता है, ठीक है। आगे चलते हैं हम, find the domain and the range of the function root nine minus x square. कैसा फंक्शन दिख रहा है, फिर से सर्दी खांसी बुखार जैसा दिख रहा है ये, ठीक है ना, उसमें नंबर वन सर्दी के जैसा, तो f of x is greater than equal to zero होगा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं कि nine minus x square, root nine minus x square defined कब होगा, जब nine minus x square is greater than equal to zero होगा। मैंने बताया था x कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो इसको माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, ये आपका x square minus nine is less than equal to zero हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा आपस में, ठीक है। एक्स स्क्वायर माइनस नाइन कैसा दिख रहा है जी, ये एक्स स्क्वायर थ्री का स्क्वायर दिख रहा है, less than equal to zero दिख रहा है। थ्री का स्क्वायर मीन्स हो गया आपका x plus three x minus three, a square minus b square is equal to a minus b into a plus b. मैंने वही फॉर्मूला लगाया है यहाँ पे, इसको नंबर लाइन पे पुट कीजिए। जैसे ही इसको नंबर लाइन पे पुट किया मैंने, तो यहां से क्या दिखेगा मुझे, x plus three is equal to zero means क्या होता है, x is equal to minus three, x minus three is equal to zero, आपका क्या होगा, x x plus three होगा ये, ठीक है ना? ये आपका क्या होगा? X x minus three is equal to zero क्या होगा? ये आपका थ्री हो जाएगा x is equal to, ये आपका इंफिनिटी है, ये आपका माइनस इंफिनिटी है, ठीक है ना? इंफिनिटी के जस्ट लेफ़्ट साइड में taking a positive sign, minus three मतलब यही वाला है, x is equal to three, इसका पावर कैसा दिख रहा है? ऑड दिख रहा है, ऑड दिख रहा है तो साइन क्या होगा? चेंज होगा, ठीक है। X प्लस थ्री का पावर कैसा दिख रहा है? ऑड दिख रहा है, ऑड दिख रहा है तो क्या होगा? साइन चेंज होगा। साइन कैसा दिख रहा है? लेस देन इक्वल टू है, लेस देन इक्वल टू है तो टेकिंग अ नेगेटिव साइन, ठीक है ना। तो हम बोल सकते हैं कि x बिलोंग टू कहां से कहां तक? माइनस थ्री से कहां तक? थ्री तक। मैंने क्लोज ब्रैकेट क्यों लगाया? क्योंकि यहां पे इक्वल टू, इक्वल टू का सिंबल दिया हुआ है, less than and equal to बोला जा रहा है, वहां पे इक्वल टू का साइन है, मैंने इसलिए यहाँ पे क्या लगाया है? क्लोज ब्रैकेट लगाया है, ठीक है। आगे चलते हैं हम, तो इसका domain बोल सकते हैं माइनस थ्री से थ्री होगा, क्लोज इंटरवल, ठीक है। range क्या हो सकता है इसका? range भी निकालना है अपने को, तो f of x is equal to root nine minus x square is greater than equal to zero for all x belong to minus three to three. तो हम बोल सकते हैं we know that x square is greater than equal to zero, ठीक है। तो माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर इस क्या हो जाएगा? Less than equal to zero, ठीक है ना। जैसे ही मैं यहाँ पे माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा तो साइन चेंज हो जाएगा। मैंने दोनों तरफ क्या किया? नाइन का ऐड कर दिया। इस, इस वाले इक्वेशन में मैंने क्या किया? दोनों तरफ नाइन का ऐड किया, ठीक है ना, बोथ साइड, ठीक है। फिर मैंने क्या किया? दोनों तरफ स्क्वायर रूट कर दिया, बोथ साइड स्क्वायर रूट किया। जैसे ही बोथ साइड स्क्वायर रूट किया, नाइन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा? Less than equal to three हो जाएगा। रूट नाइन मीन्स आपका होता है थ्री, ठीक है। आगे देखते हैं, इसको बोल दिया मैंने equation one, and we know that root nine minus x square is greater than equal to zero, तो हम बोल सकते हैं कि zero is less than and equal to root nine minus x square, ठीक है। हम इसको बोल सकते हैं equation two. From equation one and two, one और टू से हम देख सकते हैं कि भाई root nine minus x square का जो वैल्यू है वो जीरो से थ्री के बीच में आ रहा है वाई एक्सिस पे, तो हम इसका range लिख सकते हैं, the range of the function f of x is zero से थ्री। और कौन सा ब्रैकेट होगा यहाँ पे, कौन सा ब्रैकेट होगा? क्लोज इंटरवल, मतलब क्लोज ब्रैकेट होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे दोनों में इक्वल टू का साइन है, ठीक है। आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 18 पे। Find the range of the real function x square minus four upon x minus two when F of x not defined, ठीक है ना, when is f of x not defined. देखते हैं x square minus four upon x minus two, तो हम क्या बोल सकते हैं, f of x does not exist when, कब जी, एक्स माइनस टू जब इक्वल टू जीरो होगा तो ये एग्जिट नहीं करेगा, ठीक है ना, मतलब डिफाइंड नहीं है। तो इसके लिए अपने को क्या चाहिए, एक्स क्या चाहिए अपने को कि x minus two equal to zero हो जाए, ठीक है ना। तो x is equal to two पे नॉट डिफाइंड है तो हम बोल सकते हैं, और ये वाला फंक्शन कैसा दिख रहा है, ये अपने को दिख रहा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है ना, ये अपने को क्या दिख रहा है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है एक्स स्क्वायर माइनस फोर, जो कि डिफाइंड है, और इसका वैल्यू क्या आएगा, रियल नंबर आएगा, ठीक है ना, ऑलरेडी हम देख चुके हैं। तो हम बोल सकते हैं रियल नंबर में टू को माइनस कर देना, ठीक है ना, ये नॉट डिफाइंड है, मैंने इसलिए इसको माइनस किया हुआ है, ठीक है। तो इसका जो domain आ गया आपका आर माइनस टू आ जाएगा, ठीक है। Also f of x is equal to x square minus four upon x minus two, इसका range भी निकालना है अपने को, तो हम इसको लिख सकते हैं x plus two x minus two upon x minus two, x minus two से एक्स माइनस टू कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आपस में कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा एक्स प्लस टू आ जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, now f of x is equal to f x plus two और एक्स, बट मैंने अभी भी बताया था आपको कि x minus two not equal to zero होना चाहिए, ठीक है ना, तो x not equal to two हो जाएगा आपका, ठीक है। तो x plus two not equal to two plus two, ठीक है, x plus two not equal to two plus two हो जाएगा। मैंने यहाँ पे क्या कर दिया है, x की जगह पे वैल्यू पुट किया है कि नॉट इक्वल टू टू, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि f of x is not equal to four, ठीक है ना, फोर नहीं होगा। तो thus f of x can take any value except four, तो हम बोल सकते हैं टोटल रियल नंबर में फोर को माइनस कर देंगे तो आपका range आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसका range मैंने लिखा है। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Find the domain and range of the real valued function f of x is equal to two plus x upon two minus x, ठीक है। सॉल्यूशन पे जाते हैं, let f of x is equal to two plus x upon two minus x, ये डज नॉट एग्जिस्ट व्हेन, कब two minus x is equal to zero होगा तो ये एग्जिट नहीं करेगा, तो हम बोल सकते हैं x is equal to two, तो domain इसका होगा क्यों, क्यों, क्योंकि अपने को क्या दिख रहा है, टू प्लस एक्स क्या दिख रहा है, लीनियर इक्वेशन दिख रहा है, ठीक है ना भाई। तो हम बोल सकते हैं उसका क्या हो सकता है, domain आर हो सकता है, तो टोटल आर में इस टू को माइनस कर देना, ठीक है। लेट range निकालते हैं इसके लिए, तो मैंने एफ ऑफ एक्स को लिखा वाई और two plus x upon two minus x. आगे चलते हैं, मैंने यहाँ पे टू माइनस एक्स को ट्रांसफर किया तो y into two minus x is equal to two plus x हो जाएगा ये आपका, मल्टीप्लाई करते हैं two y minus x y is equal to two plus x. यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालते हैं, माइनस एक्स वाई को इस तरफ लेके चलते हैं, टू को इस तरफ ले लेते हैं, ठीक है, तो टू वाई माइनस टू हो जाएगा और एक्स प्लस एक्स वाई हो जाएगा। माइनस एक्स वाई को इधर ले गए तो आपका हो गया प्लस, और टू को इस तरफ ले गए तो आपका हो गया माइनस टू। यहां से देखते हैं एक्स कॉमन लेते हैं, वन प्लस वाई आएगा, टू वाई माइनस टू दिख रहा है इधर, एक्स की वैल्यू निकालते हैं तो क्या आ जाएगा, two y minus two upon y plus one is equal to x, ठीक है। आगे चलते हैं, x is equal to two y minus two upon y plus one, ये अपने को दिख रहा है, तो which is defined when y plus one not equal to zero. ये कब डिफाइंड होगा, जब range निकालेंगे तो, क्योंकि नीचे वाला क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। तो y is not equal to minus one, तो हम बोल सकते हैं कि range क्या होगा, ऊपर वाला कैसे दिख रहा है, लीनियर दिख रहा है, तो हम बोल सकते हैं उसका क्या हो सकता है भाई, रियल नंबर हो सकता है। तो टोटल रियल नंबर में माइनस वन को सब्ट्रैक्ट कर देना, तो आर माइनस माइनस वन होगा इसका range, ठीक है। आगे चलते हैं, यहां तक मुझे लगता है सबको क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन पे, find the domain and range of the function f of x is equal to mod x plus का mod of one plus x, ठीक है। देखते हैं कि f of x mod x plus mod of one plus x is defined, domain is R, ठीक है। ये कब डिफाइंड हो सकता है कि domain इसका जब आर हो, आर मीन्स रियल नंबर हो, ठीक है ना। हम बोल सकते हैं we know that mod of u plus v is less than equal to mod of v plus mod of u for u and v belong to R, ठीक है। तो put u equal to minus x and v equal to one plus x in above equation, ठीक है ना। U equal to minus x put करते हैं और v is equal to one plus x put करते हैं, तो क्या होगा आपका जी यहाँ पे minus x plus one plus x, ठीक है ना, mod of minus x plus one plus x is less than equal to mod of minus x plus mod of one plus x, ठीक है। तो हम यहां से देख रहे हैं कि यहां पे आपका आ गया one is less than equal to mod of minus x plus one plus x का मॉड, ठीक है। आगे देखते हैं कि ये आपको मैंने बताया था कि x कभी भी नेगेटिव नहीं होता, अगर ये नेगेटिव नहीं होगा तो क्या होगा, इसको पॉजिटिव करना पड़ेगा। पॉजिटिव करने के लिए क्या होगा, ये आपका साइन चेंज हो जाएगा, आ रहा है समझ पे, साइन चेंज हो जाएगा जैसे ही मैंने माइनस किया इसको, क्योंकि मॉड के अंदर वो है अपने आप का, ठीक है ना। मॉड माइनस एक्स लिखूं तो इसका वैल्यू क्या आएगा, पॉजिटिव एक्स ही आएगा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं कि इसका वैल्यू चेंज हुआ जैसे ही, तो यहाँ पे साइन भी चेंज हो गया, ठीक है। Mod x plus mod of one plus x is greater than equal to one, ठीक है। आगे चलते हैं कि mod of minus x is equal to mod x होता है, मैंने अभी भी बताया f of x is greater than equal to one, क्योंकि ये तो अपने को एफ ऑफ एक्स दिख रहा है, ये पूरा टर्म क्या दिख रहा है, एफ ऑफ एक्स ही दिख रहा है, जो कि अपने को दिया हुआ है, क्वेश्चन पे, ठीक है ना। और ये क्या होगा, वन होगा। तो हम बोल सकते हैं इसका range क्या हो सकता है, वन से इन्फिनिटी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे क्या दिख रहा है, ग्रेटर देन होगा, वन से बड़ा होगा, एक से बड़ा होगा इसका वैल्यू, मतलब एक से बड़ा कहाँ तक होगा जी, राइट साइड में होगा, राइट साइड में होगा, राइट साइड में कहाँ तक होगा, इन्फिनिटी तक होगा, ठीक है ना। यहाँ पे इक्वल टू का साइन है, मैंने इसलिए यहाँ पे क्या लिया है, क्लोज इंटरवल लिया है, ठीक है। तो ये इसका domain हो गया और ये इसका range हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन क्लास वर्क, ठीक है। देखते हैं कि if N A is equal to four then the number of relations from A to A is, क्या हो सकता है। मैंने कल ही बताया था आपको कि एन ए दिया है, मतलब cardinal number of set A दिया है four, then the number of relation from A to A, ठीक है। क्या होगा आपका, यहाँ पे मैं सॉल्यूशन बता देता हूँ कि नंबर ऑफ रिलेशंस के लिए क्या होता है, टू की power N A multiply by N B. मैंने इसी को कल लिखा हुआ था, एन ए को हम लोग लिखते हैं, जो cardinal number of set A है वो कितना होता है, एम होता है, और cardinal number of set B कितना होता है, एन होता है, स्मॉल एन, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, ये कितना दिया है भाई बोलो, फोर दिया है यहाँ पे, ठीक है। ये कितना दिया है, फोर दिया गया है, और ये भी कितना दिया है, फोर ही दिया है, क्योंकि यहाँ पे ये वाला टर्म्स नहीं दिया है, सेम यही दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका फोर हो गया, ये भी फोर हो गया, फोर इंटू फोर, ठीक है ना, सिक्सटीन हो जाएगा आपका। आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, सिक्सटीन हो जाएगा। इसको ध्यान में रखना है। कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है, ऑप्शन नंबर फोर्थ, ठीक है। If N A is equal to four and N B is equal to three, then the number of relations from A to B which are not function is four zero one five, four zero nine six, eighty one, और ये आपका ऑप्शन दिया हुआ है सिक्सटी फोर। सॉल्यूशन के ऊपर बातें करते हैं, number of relations minus number of function is equal to क्या होगा आपका, नंबर ऑफ रिलेशन क्या होता है, टू की power N A into N B, cardinal number of set A cardinal number of set B minus N B की पावर एन ए, ठीक है। यहाँ पे एन ए का वैल्यू दिया हुआ है फोर, एन बी का वैल्यू दिया हुआ है कितना दिया हुआ है, थ्री। तो जैसे ही फोर इंटू थ्री किए तो कितना आ गया यहाँ पे, ट्वेल्व आ गया। यहाँ पे कितना आ गया, फोर इंटू थ्री किए माइनस एन बी का वैल्यू दिया है थ्री और एन ए का वैल्यू दिया है फोर, तो यहाँ पे आ गया four into three twelve minus three की पावर फोर। टू की पावर ट्वेल्व कितना होता है, फोर जीरो नाइन सिक्स होता है। थ्री की पावर फोर कितना होता है, एटी वन होता है, ठीक है। आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे, आपका आंसर आ गया, right answer is option one, ठीक है। आगे चलते हैं हम। In a class there are twenty one student, each will get one of the grades A, B, C, D or E. The number of functions that can be defined from the set of student to the set of grades is.
ठीक है, सॉल्यूशन के ऊपर बातें करते हैं हम। गिवन एन दिया हुआ है आपको, कितना दिया हुआ है जी यहाँ पे 21 स्टूडेंट बोला जा रहा है। एन बी कितना है, एन बी मीन्स आपका हो गया जो उसको ग्रेड दिया जा रहा है ए बी सी डी ई, मतलब कितने हो गए 5। ठीक है, नंबर ऑफ फंक्शंस क्या होता है, एन बी की पावर एन ए मीन्स क्या हो गया 5 की पावर 21, आपका ऑप्शन आ गया फोर्थ। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। If A is equal to दिया गया है set A B C D and B is equal to दिया गया है 1 2 3 4, ठीक है, then which of the following is a function from A to B, कौन कौन से फंक्शन हो सकते हैं बताइए। या तो होगा आपका A one, A two, A three, A four, ठीक है, कहीं पे दिख रहा है क्या, A one, A two, A three, A four. अच्छा, फिर उसके बाद देखते हैं बी वन, बी टू। तो मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ कि in option 1 element D have two image, ठीक है ना। देखो यहाँ पे ऑप्शन 1 पे एलिमेंट डी के दो इमेज दिख रहे हैं यहाँ पे, D four and D three, D के दो इमेज दिख रहे हैं 4 एंड 3। अच्छा, फिर नेक्स्ट ऑप्शन पे देखते हैं हम, ऑप्शन नंबर 3 पे यहाँ पे क्या दिख रहा है कि सी के सी दिख रहा है यहाँ पे, भाई दो इमेज दिख रहे हैं सी के। फिर उसके बाद चलते हैं हम ऑप्शन नंबर 4 पे चलते हैं कि ऑप्शन नंबर 4 क्या था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑप्शन नंबर 4 पे डी का कोई भी इमेज नहीं है, ऑप्शन नंबर 4 पे डी का कोई भी इमेज नहीं है, तो हम बोल सकते हैं कि डी और ई का कोई इमेज नहीं है, तो option 2 is correct answer. ठीक है, आगे चलते हैं कि if A is equal to 1 2 3 4 5 then the number of possible 1 1 function from set A to itself is, ठीक है, आपको ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, सॉल्यूशन के ऊपर बातें करते हैं कि एन ए दिया हुआ है, कितने दिए हुए हैं ये 5 दिए हुए हैं। ठीक है, number of bijection defined from A to itself is क्या हो सकता है, फैक्टोरियल ऑफ एन ए करना पड़ेगा। Factorial of N A means क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल ऑफ 5 हो जाएगा। यहाँ पे फैक्टोरियल 5 कितना होता है, फैक्ट-, फैक्टोरियल 5 को मैं आपको निकाल के बता देता हूँ कि फैक्टोरियल 5 को हम लिख, लिख सकते हैं 5 into four into three into two into one, ठीक है ना, तो ये आपके हो जाते हैं 120। ठीक है, right answer is option 1। ठीक है, थैंक यू।